प्यारे बच्चों, अब हम आठवीं कक्षा के पाठ्य पुस्तक में पंडित भरतराज से रचित धरती की शान कविता पाठ को आगे बढ़ाएँगे। चलो बच्चों। बच्चों, अब हम इन विषयों के बारे में जानेंगे। कविता का विश्लेषण, सुनिए, बोलिए, पढ़िए, लिखिए, भाषांश, सृजनात्मकता, व्याकरणांश, क्या आप जानते हैं?
धरती की शान। धरती की शान तो भारत की संतान, धरती की शान तो भारत की संतान। तेरे मुट्ठियों में बंधु तूफान है रे, तेरे मुट्ठियों में बंधु तूफान है रे। धरती की शान तो भारत की संतान। मनुष्य तू बड़ा महान है, मनुष्य तू बड़ा महान है। भूल मत, भूल मत, भूल मत, धरती की शान तो भारत की संतान।
प्यारे बच्चों, अब हम शब्दार्थ की ओर एक बार ध्यान देने वाले हैं। धरती, धरती का अर्थ आप जानते हैं पृथ्वी, द अर्थ. शान, वैभव, डिग्निटी। संतान, संतान के लिए अर्थ पुत्र, चिल्ड्रन। मुट्ठी, मुश्त, फिस्ट। इसके बाद तूफान, तूफान के लिए अर्थ ये होता है आंधी, साइक्लोन। मनुष्य, मानव, मैन। महान, बड़प्पन, ग्रेटनेस। भूल, विस्मृति, फॉरगेटनेस। बड़ा, विशाल, बिग।
अब हम धरती की शान कविता के पहले चार पंक्तियों से संबंधित भावार्थ जानेंगे। कवि कहते हैं कि मनुष्य तू इस धरती की शान है और भारत की संतान है। तू इतना महान है कि तेरी मुट्ठी में तूफान बंद करने की शक्ति है। इसका अर्थ है कि तू तूफान जैसे समस्या का सामना करने का दम रखता है।
तू जो चाहे पर्वत पहाड़ों को फोड़ दे। तू जो चाहे नदियों के मुख को भी मोड़ दे। तू जो चाहे माटी से अमृत निचोड़ दे। तू जो चाहे धरती को अंबर से जोड़ दे। अमर तेरा प्राण मिला तुझको वरदान। तेरी आत्मा में स्वयं भगवान है रे।
बच्चों, भावार्थ की ओर एक बार ध्यान दीजिए। कवि कहते हैं कि मनुष्य पर्वतों को फोड़ सकता है, नदियों की धारा को मोड़ सकता है, मिट्टी से अमृत जैसी फसल पैदा कर सकता है, धरती और आकाश को जोड़ सकता है। ऐसे काम करके वह अमर हो सकता है। इसकी आत्मा में स्वयं भगवान है जो उसे अमृता का वरदान देते हैं। बच्चों, नए शब्द की ओर ध्यान दीजिए। पर्वत, पहाड़, माउंटेन, फोड़ना, तोड़ना, टू ब्रेक, मोड़ना, किसी तरफ घुमाना, बेंडिंग, नदी, सरिता, रिवर, माटी, मिट्टी, सॉइल, अमृत, सुधा, अमृत, अंबर, आसमान, द स्काई, प्राण, जीव, लाइफ, वरदान, वर, बून।
धरती की शान तो भारत की संतान। धरती की शान तो भारत की संतान। तेरे मुट्ठियों में बंधु तूफान है रे। मनुष्य तो बड़ा महान है। भूल मत भूल मत भूल मत। मनुष्य तो बड़ा महान है। भूल मत भूल मत भूल मत। सा धीर तू है अग्नि सा वीर। तू जो चाहे तो काल को भी थाम ले। पापों का प्रलय रुके, पशुता का शीश झुके। तू जो अगर हिम्मत से काम ले, गुरु सामति मान, पवन सा तू गतिमान। गुरु सामति मान, पवन सा तू गतिमान। तेरी नभ से भी ऊंची उड़ान है रे।
बच्चों, भावार्थ की ओर ध्यान दीजिए। मनुष्य धरती सा शांत और अग्नि सा वीर है। इसमें इतनी शक्ति है कि समय को भी अपने वश में कर सकता है। अगर वह हिम्मत से काम लेता है तो पाप रूपी विनाश और पशुता को झुका सकता है। वह गुरु की तरह बुद्धिमान और हवा की तरह चलने वाला है। वह आकाश से भी ऊंचा होने की शक्ति रखता है।
कविता का सारांश। धरती की शान कविता के कवि पंडित भरतव्यास हैं। वे कहते हैं कि मनुष्य धरती की शान और भारत की संतान है। वह अपनी शक्ति से धरती की शान बढ़ा सकता है। वह बड़ा ही महान है। मनुष्य पर्वतों को फोड़ सकता है, नदियों की धारा को मोड़ सकता है, मिट्टी से अमृत जैसी फसल पैदा कर सकता है, धरती और आकाश को जोड़ सकता है। ऐसे काम करके वह अमर हो सकता है। इसकी आत्मा में स्वयं भगवान है जो उसे अमरता का वरदान देते हैं। मनुष्य धरती सा शांत और अग्नि सा वीर है। इसमें इतनी शक्ति है कि समय को भी अपने वश में कर सकता है। अगर वह हिम्मत से काम लेता है तो पाप रूपी विनाश और पशुता को झुका सकता है। वह गुरु की तरह बुद्धिमान और हवा की तरह चलने वाला है। वह आकाश से भी ऊंचा होने की शक्ति रखता है। सुनिए, बोलिए, प्रश्नों पर ध्यान दीजिए। धरती सा धीर किसे कहा गया है? धरती सा धीर मनुष्य को कहा गया है। अन्य जीवों से मनुष्य महान है कैसे? मनुष्य के पास अन्य जीवों की अपेक्षा सोचने समझने की विशेष बुद्धि और शक्ति है। इसी बुद्धि के द्वारा उसने कई नए नए आविष्कार किए हैं, जो अन्य जीवों की अपेक्षा बोलने की शक्ति प्राणी को वरदान के रूप में मिला है। अब पढ़िए प्रश्नों की ओर ध्यान दीजिए।
पाठ के आधार पर वाक्य को सही क्रम दीजिए। पहला है, तू जो चाहे माटी से अमृत निचोड़ दे, अमर तेरे प्राण मिला तुझको वरदान। तू जो चाहे पर्वत पहाड़ों को फोड़ दे, तू जो चाहे नदियों के मुख को भी मोड़ दे, तू जो चाहे धरती को अंबर से जोड़ दे। इसको हमें सही क्रम देने वाले हैं, एक बार ध्यान दीजिए। तू जो चाहे पर्वत पहाड़ों को फोड़ दे, इसके बाद तू जो चाहे नदियों के मुख को भी मोड़ दे, इसके बाद तू जो चाहे माटी से अमृत निचोड़ दे, इसके बाद तू जो चाहे धरती को अंबर से जोड़ दे और अमर तेरे प्राण मिला तुझको वरदान। वाक्य पढ़कर उचित शब्द से खाली जगह भरिए। पहला प्रश्न, धरती की शान तू भारत की डैश संतान परिवार। आप जानते हैं इसका सही उत्तर संतान। दूसरा है, मनुष्य तू बड़ा डैश है भूल मत, महान अभिमान। इसका सही उत्तर महान। तीसरा है, धरती सा डैश तू है अग्नि सा वीर। इसका सही उत्तर धीर। चौथा है, तू जो अगर डैश से काम ले, बल से हिम्मत से। इसका सही उत्तर हिम्मत। और पांचवा है, तेरी डैश से भी ऊंची उड़ान है रे। इसका सही उत्तर नभ बादल। इसका सही उत्तर आप जानते हैं नभ। पाठ के आधार पर अधूरे वाक्य को पूरा कीजिए। तेरी मुट्ठियों में डैश बंद तूफान है रे, तेरी आत्मा में डैश स्वयं भगवान है रे। तू जो चाहे काल को डैश थाम ले, पापों का प्रलय रुके डैश पशुता का शीश झुके। गुरु सा मतिमान डैश पवन सा तू गतिमान। अब लिखिए प्रश्नों की ओर ध्यान दीजिए।
नीचे दिए गए शब्दों के पर्यायवाची शब्द डिब्बे में से चुनकर लिखिए। पहला है धरती। धरती के लिए पर्यायवाची शब्द आप जानते हैं, पृथ्वी, भूमि। और दूसरा है संतान, संतति, औलाद। तीसरा है भगवान, प्रभु, विधाता। चौथा है अग्नि, अनल, आग। पांचवा है हिम्मत। इसके लिए पर्यायवाची शब्द साहस, बहादुरी। रेखांकित शब्द का विलोम शब्द वाक्य में पहचान कर लिखिए। हम कायर नहीं, वीर बनना चाहिए। यहाँ कायर के लिए रेखांकित किए गए हैं। कायर के लिए विलोम शब्द वीर। दूसरा है धरती की शान को अंबर तक पहुंचाना है। धरती के लिए रेखांकित किए गए हैं, इसके विलोम शब्द अंबर। तीसरा है विज्ञान हमारे लिए वरदान है, अभिशाप नहीं। वरदान के लिए विलोम शब्द अभिशाप। हमारी वाणी अमृत जैसी होनी चाहिए, ना कि विष जैसी। अमृत के लिए रेखांकित किए गए हैं, इसके लिए विलोम शब्द विष। और पांचवा है परोपकार करने से पुण्य, दुख देने से पाप मिलता है। पुण्य के लिए विलोम शब्द पाप। पाठ में आए शब्दों को वर्ग पहेली में ढूंढ कर लिखिए। बच्चों, एक बार ध्यान से देखिए। हाँ, पहला तूफान और इसके नीचे आने पर धरती, इसके बाद पहाड़ और वरदान। बेमेल शब्द पर गोला लगाइए। पहला है धरती, अंबर, मनुष्य, तूफान। इसमें बेमेल शब्द मनुष्य। दूसरा है पर्वत, नदियां, माटी, प्राण। इसमें बेमेल शब्द प्राण। तीसरा है शीश, धीर, वीर, शूर। हाँ बच्चों, इसमें बेमेल शब्द आप जानते हैं। हाँ बच्चों, इसमें बेमेल शब्द धीर। और चौथा है बड़ा, काल, उत्तम, महान। हाँ बच्चों, इसका सही उत्तर काल। पांचवा है फोड़, तोड़, जोड़, पहाड़। इसमें बेमेल शब्द पहाड़।
परियोजना कार्य। देशभक्ति संबंधी किसी एक कविता को पुस्तकालय से संग्रहित करके कक्षा में प्रदर्शित कीजिए और सामूहिक रूप से गाइए। व्याकरणांश। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध वाक्य के अन्य शब्दों से जाना जाता है, उसे कारक कहते हैं। कारक आठ प्रकार के हैं। पहला है कर्ता कारक, ने, कर्म कारक को, करण कारक से के द्वारा, संप्रदान कारक को के लिए, अपादान कारक से, संबंध कारक का, के, की, अधिकरण कारक हे, अरे आदि। नीचे दिए गए उचित कारक चिन्ह से वाक्य पूरा कीजिए। पहला है, तेरी मुट्ठियों डैश बंद तूफान है। डैश में क्या आएगा? में, तेरी मुट्ठियों में। दूसरा है, तेरी नब डैश भी ऊंची उड़ान है, तेरी नब से भी। तीसरा है, नदियों डैश मुख को भी मोड़ दे, नदियों के मुख को भी मोड़ दे। चौथा है, धरती डैश अंबर से जोड़ दे, धरती को अंबर से जोड़ दे। पांचवा है, पापों डैश प्रलय रुके, पापों का प्रलय रुके। अध्यापकों के लिए सूचना। पंडित भरतव्यास की अन्य रचनाओं से छात्रों को परिचय करवाइए। अंतिम मूल्यांकन प्रश्न। बच्चों, पहला प्रश्न आपके सामने। धरती की शान कैसा पाठ है? ऑप्शन ए कहानी, ऑप्शन बी कविता, ऑप्शन सी नाटक, ऑप्शन डी उपन्यास। हाँ बच्चों, इसका उत्तर आप जानते हैं। हाँ बच्चों, ऑप्शन बी कविता।
और एक प्रश्न आपके सामने, धरती की शान कविता के कवि का नाम क्या है? Option A Shri Prakash, option B Shri Prasad, option C Pandit Bharat Vyas, option D Kabirdas. बताओ बच्चों, इसका सही उत्तर क्या है? हाँ बच्चों, इसका सही उत्तर ऑप्शन सी पंडित भरत व्यास। तीसरा प्रश्न आपके सामने, पंडित भरत व्यास जी का जन्म कब हुआ? ऑप्शन ए 1918, ऑप्शन बी 1920, ऑप्शन सी 1980, ऑप्शन डी 1916। हाँ बच्चों, इसका सही उत्तर ऑप्शन ए 1918। भगवान शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या है? ऑप्शन ए पृथ्वी भूमि, ऑप्शन बी प्रभु विधाता, ऑप्शन सी आग अनल, ऑप्शन डी अचल पहाड़। बताओ बच्चों, इसका सही उत्तर क्या है? हाँ बच्चों, इसका सही उत्तर ऑप्शन बी प्रभु विधाता। प्यारे बच्चों, आपके सामने और एक प्रश्न, पवन शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या है? ऑप्शन ए हवा वायु, ऑप्शन बी सुधा सोम, ऑप्शन सी सिर मस्तक, ऑप्शन डी सरिता तटिनी। हाँ बच्चों, इसका सही उत्तर ऑप्शन ए हवा वायु। प्यारे बच्चों, और एक प्रश्न की ओर ध्यान दीजिए। रेखांकित शब्द का विलोम शब्द वाक्य में पहचान कर लिखिए। हमें कायर नहीं वीर बनना चाहिए। हमें कायर नहीं वीर बनना चाहिए। कायर शब्द के लिए विलोम शब्द, हाँ बच्चों, वीर। रेखांकित शब्द का विलोम शब्द वाक्य में पहचान कर लिखिए। राजू बड़ा लड़का है और रमेश छोटा लड़का है। बड़ा शब्द के लिए रेखांकित किए गए हैं, इसके लिए विलोम शब्द, हाँ बच्चों, आप जानते हैं, छोटा। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न की ओर ध्यान दीजिए। बेमेल शब्द पर गोला लगाइए। ऑप्शन ए आंख, ऑप्शन बी नाक, ऑप्शन सी कान, ऑप्शन डी पर्वत। हाँ बच्चों, आप इसका उत्तर जानते हैं, ऑप्शन डी पर्वत।
बच्चों, बेमेल शब्द पर गोला लगाइए। ऑप्शन ए दूध, ऑप्शन बी पानी, ऑप्शन सी अमृत, ऑप्शन डी दही। आप जानते हैं इसका सही उत्तर? हाँ बच्चों, इसका सही उत्तर ऑप्शन सी अमृत। प्यारे बच्चों, और एक प्रश्न की ओर ध्यान दीजिए। कारक कितने प्रकार के होते हैं? ऑप्शन ए सात, ऑप्शन बी आठ, ऑप्शन सी छह, ऑप्शन डी नौ। हाँ बच्चों, इसका सही उत्तर आप जानते हैं, एक बार ध्यान दीजिए। इसका सही उत्तर ऑप्शन बी आठ।